Hello friends, welcome back! स्वागत है आपका आज की हमारे साइंस और टेक्नोलोजी की लेक्चर नुकलियर फ्यूजन और इसमें हाल ही में जो बहुत इंपोर्टन ब्रेक्थू हुआ है जिसको कहा जा रहा है फ्यूजन इगनेशन उसके बारे में सबसे पहले ये टॉपिक जिसको फ्यूजन इगनेशन भी कहा जा रहा है न्यूज में क्यों बना रहा लॉरंस लिवर्मोर नैशनल लेबरिटी इन कालिफोर्णिया इन्होंने एक बहुत इंपोर्टन नुकलियर फेजन का ब्रेक्थू बेसिकली जो इनकी नैशनल इगनिशन फिसिलिटी है उसमें अनाउंस किया है दोस्तों जो एक्सपेरिमेंट इन्होंने कंड़क्ट किया उसमें बहुत सारी लेजर्स को यूज किया गया जो फ्यूजन मेटेरियल है उसको पैलेट्स जो होते हैं जो fuel pellets होते हैं उसको heat करने के लिए target करने के लिए ये जो pellets होते हैं इसमें do data or tritraeum basicly use होते हैं जब ये lasers की वज़ा से heat जो generate होती है उसकी वज़ा से आपस में fuse करने लगती हैं आपस में मिलने लगती हैं तो उसके वज़े से बहुत ज्यादा energy generate होती है दोस्तों और जो energy का level देखा गया इस पूरी experiment में वो देखा गया कि ये लगबग 1.3 megajoule तक energy देखी गई है जो अपने आप में एक बहुत बड़ा milestone है दोस्तों अब कि ये nuclear fusion होता क्या है इसको पहले समझा जाए उसके बाद ये समझा जाए कि ये जो major breakthrough है जिसको fusion ignition कहा जा रहा है ये important क्यों है nuclear fusion, fuse होने का मतलब क्या है कि कोई चीज आपस में आके आपस में fuse हो मिले fusion का मतलब है कि एक चीज तूटके अलग-अलग हो जाए तो nuclear fusion जब बहुत सारे चोटे-चोटे nuclei आके एकटा हो के बड़ा nuclei बना लेते है और इस पूरी process में चोटे-चोटे nuclei जब एकटा होते हैं, fuse होते हैं, एक बड़ा nuclei जब बनता है उसमें जो energy release होती है, इस large amount of energy को basically use किया जा सकता है power generations के, जिसको हम use करते हैं हमारे nuclear power plants में अचा sun जो है, उसमें इतनी heat है, energy है, light है किस तरीके से sun अपनी energy create करते हैं तो sun nuclear fusion के थूरू ही अपनी energy basically create करते हैं तो सोचिये sun is considered कि sun के पास unlimited amount of source of energy है अगर इस technology को humans भी, society भी, scientists भी अगर इसको master कर लें और इस unlimited source of basically energy को हम control environment में produce कर सकें जिसको हम अपने power generation में use कर सकें तो कितना आसान हो जाएगा हमारे लिए एक clean energy solution को पूरे human society के लिए develop करना 2018 में comprehensive energy systems की basically एक book है उसमें कहा जाता है कि nuclear fusion एक inexhaustible resource है मतलब यह कभी खतम नहीं हो पाएगा safe option है इसके अलावा nuclear fusion में कोई radioactive last में waste नहीं बचता है कहीं ऐसा नहीं कि इसमें nuclear waste बच जाए जिसको dispose करने के दिक्कत हो जाए या कोई leakage हो जाए जो हमारे fission basically nuclear reactors में होता है तो clean source है कभी खतम नहीं होने वाला source है कोई radioactive waste इसके बाद नहीं बचेगा और almost zero CO2 emissions है कोई carbon dioxide इसमें produce नहीं होगी एकदम clean कभी खतम नहीं होगा safe और बिना radioactive waste का एक ये बहुत powerful energy solution हो सकता है अच्छा advantages क्या है nuclear fusion के एक तो abundant energy क्यागर आप इसको controlled way में fuse करवा सकें atoms को nuclei को तो एक chemical reaction के मुकाबले माली जी उनी का आप chemical reaction करवाए नुकलियाई का उसके बचाने को fuse अगर आप करवा दें तो उस chemical reaction के मुकाबले ये 4 million times ज्यादा energy produce करता है मतलग बग 40 lakh गुना ज्यादा energy किसी chemical reaction chemical reaction को आप मान सकते हैं माली जी आप कोईला जलाते हैं लकडी जलाते हैं, oil जलाते हैं gas basically आप burn करते हैं उसके मुकाबले fusion से 4 million times मतलग 40 lakh गुना ज्यादा energy याँ produce कर सकते हैं उसके बचाने बचाने क्योंकि जो fusion fuels हैं ये बहुत ही easily available है fusion की तरह आज के reactors में fusion यूज़ करते हैं तो उसमें जो हमको uranium अगरा चाहिए होता है fusion में वो हमें नहीं चाहिए तो fusion fuels हैं जैसे deuterium हैं ये पानी जो है हमारा sea water है, heavy water है उससे आप distill करके निकाल सकते हैं इसी तरीके से tritium है, tritium को हम बेसिकली fusion neutrons जब lithium के साथ interact करते हैं उससे create कर सकते हैं तो एक तो abundant energy produce कर सकते हैं, sustainable तरीके से कर सकते हैं और इसमें harmful gases जैसे carbon dioxide है या जो बाकी green house gases है, methane etc वो भी basically produce नहीं होती तो बहुती clean solution है साथी साथ इसमें कोई long lived radioactive waste भी produce नहीं होता क्योंकि जो nuclear fusion reactors हैं इसमें कोई high basically activity नहीं होती, इस वज़े से एक बहुत clean solution है उसके अलावा proliferation की इसमें कम chances हैं किसी तरह की smuggling हो जाए, कोई fuel चुरा ले जो radioactive हो ये चीज़ें भी इसमें नहीं होती क्योंकि fusion reaction में uranium और plutonium जो की radioactive nature में होते हैं जो की fission में basically काम आते हैं उनका use नहीं होता जो detrium और treatium है वो non radioactive fuel की तरह use होते हैं, साथी साथ आमें कई बार होता है, Chernobyl कहां को reactor major incident याद होगा और उसमें अगर किसी तरह की leak हो जाए तो radioactive जो basically emissions होते हैं, वो बहुत large scale होते हैं वहीं पे fusion में इतना controlled and precise conditions में आपको पूरा operation करना पड़ता है तो अगर कोई leak होती है तो अपने आप ही वो जो plasma create हो रहा होगा in nucleus के fusion से वो immediately controlled environment से uncontrolled environment में चला जाएगा और पूरा reaction, पूरी process अपने आप shelf shut down हो जाएगी तो बहुत safe option भी है इस तरीके से अगर आप देख लें कि ये जो अभी हाल ही में जिसको कहा जा रहा है क्या कहा जा रहा है इसको कहा जा रहा है fusion ignition ये किस तरीके से achieve किया गया अभी ये कहा गया कि जो laser position है इसको basically improve किया गया design improvements किये गये और जो sun के अंदर जिस तरीके से energy produce होती है या fusion create होता है उन्ही conditions को lab controlled environment में generate किया गया और जो reactions हैं इनको basically alpha particles इनको plasma को heat करने के लिए bombard किया गया बहुत high temperatures basically generate हुए और ये जो heated plasma है जब plasma heat हो गया lasers की वजा से तो उसमें से जो alpha particles basically निकले वो एक self-sustaining reaction जिसको कहते है ignition वो start हो जाता है जैसे आप engine में जब चाबी लगाते हैं start करते हैं एक spark जाता है fuel को जलाना शुरू कर देता है अब जब उस engine के अंदर ही इतनी गर्मी पैदा हो जाती है कि जब आप नया fuel डालेंगे तो आपको नया spark नहीं देना पड़ेगा वो अपने आप ही ignite होता चला जाएगा तो यही conditions आपने fusion ignition में generate की कि शुरुआत में आपने lasers यूज की basically fuel को heat करने के लिए fuse करने के लिए जब fuse होना शुरू हो गया तो खुद ही इतना basically temperature release कर दिया alpha particles release करने लगया कि पूरा reaction self sustaining हो गया आपको अलग से fuel के अलावा और कोई चीज supply नहीं करनी पड़ी दोस्तों तो sun जैसे अपने आप अपनी energy लगाता generate करता रहता है हम lab में भी या fusion nuclear reactors में भी इस process को replicate कर सकते हैं अब ये बास समझ में आ जाए कि इस experiment से फाइदा क्या है इससे फाइदा ये है कि ये शाद पहली बार हुआ है कि nuclear fusion में जो sun में process होता है उसके through इसको पूरी थरह controlled environment lab में इसको replicate कर लिया गया है इसके अलावा ये भी समझा जाता है कि जो process या fusion ignition हमने generate किया है इसको scale up किया जाएगा इसको scale up किया जाएगा इसको बड़े reactors में तबदील किया जाएगा और अभी nuclear अगर आप energy के बारे में देख लें तो nuclear fission reaction पे जो based है जिनमें radioactive elements यूज होते हैं unsafe भी बहुत बार हो जाते हैं इस technology से निजात पाकर हम unlimited energy की तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे क्योंकि deuterium और tratium हम पानी से basically कर सकते हैं lithium से हम कर सकते हैं readily available है sustainable है self-sustaining है clean fuel है और आगे आने वाले समय में यह जो global bombing का पूरा issue है जिसमां greenhouse gases emit कर रहे हैं चाहे वो CO2 हो, methane हो इनका emission भी अपने आप cut down हो जाएगा इस clean energy solution के बजाए क्योंकि फिर आपको koily की जरूरूरत नहीं पड़ेगी आपको oil के जरूरूरत नहीं पड़ेगी आपको gas के जरूरूरत नहीं पड़ेगी आप nuclear fusion को large scale level पर globally implement कर सकते हैं दोस्तों तो मुझे उमीद है दोस्तों आज का ये short lecture on fusion ignition आपको पसंद आया होगा stay tuned for our next set of videos until then, जैहिंद, जैभारत